नमस्कार, exam happy by Jharkhand channel में आपका स्वागत है। तो दोस्तों जुड़ चुका हूं मैं यहां पर आप सभी के लिए JTET परीक्षा की तैयारी को लेकर के। तो आपको बता चले, झारखंड में JTET परीक्षा की तिथि भी घोषित हो चुकी है और अभी भी अगर आप अच्छे जगह से तैयारी नहीं कर रहे हैं तो आप सभी जरूर जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पर स्पष्ट रूप से ये भी घोषणा कर दिया गया है कि आपको जो परीक्षा है वो जैक की किताब से ली जाएगी, जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक से ली जाएगी। ठीक है, तो आप सभी अभी तक यदि जैक की किताब या जेसीईआरटी किताब नहीं खरीद पाए हैं और उसके नोट्स नहीं बना पाए हैं तो हम आपके लिए यहाँ पर स्पेशल केवल chapter by chapter class six to ten तक का यहाँ पर कंप्लीट करवा दे रहे हैं आपको जेसीईआरटी जैक की किताब, जहाँ से आपका पासिंग मार्क्स का गारंटी होता है। ठीक है, तो आप सभी अभी तक नहीं जुड़े हैं तो nine six three one zero five four two two six पर संपर्क करके यहाँ से आप जुड़ सकते हैं और यहाँ पर आप 101% पास करने की आपकी गारंटी भी होती है। तो अभी जुड़े और उसके साथ साथ आपके लिए देखिए टेस्ट सीरीज की भी शुरुआत कर दी गई है। तो जो यहाँ पर एक से छः से सिक्स टू टेन तक कंप्लीट करते हैं उनके लिए तो पाँच सौ रुपये है ही, लेकिन जो यहाँ पर अब प्रैक्टिस सेट यानी जो टेस्ट सीरीज में भाग लेना चाहते हैं वो दस रुपये प्रत्येक टेस्ट सीरीज उनकी कीमत होगी, उसमें जुड़ जाइएगा। एक सौ एक प्रतिशत सफलता आपको यहीं से मिलने वाली है, तो अभी कभी जुड़े। चलिए चलते हैं महत्व। इस वीडियो में देखिए हम आपके लिए क्लास एट का राजनीति शास्त्र का एक्सरसाइज वन लेकर के आए हुए हैं। यदि इसके पहले आपने यहाँ पर क्लास एट के राजनीति शास्त्र का यहाँ पर जो है ए, सेवन का क्लास सेवन का और सिक्स का नहीं देखें तो आप जरूर देख लीजिएगा, क्योंकि क्लास सिक्स और सेवन यहाँ पर समाप्त कर दिया गया है। ठीक है, जेसीईआरटी टेक्स्ट बुक का क्लास सिक्स और सेवन का राजनीति शास्त्र का पूरा यहाँ पर कंप्लीट कर दिया गया है, तो उसके लिए आप देख लीजिएगा। और देखिए यहाँ पर ऑनलाइन आपकी तैयारी जो हो रही है सबसे चीप रेट में और वो भी सबसे अच्छी पाठ्य पुस्तक जेसीईआरटी से। तो अभी तक जिनको भी यह नहीं जुड़ पाए हैं या नहीं देख पा रहे हैं, समय बहुत कम है, परीक्षा की घोषणा हो चुकी है, समय कम है, परीक्षा की घोषणा भी हो चुकी है, लेकिन आप इस कड़ी में यदि अपना लाइफ बनाना चाहते हैं तो आपके पास अभी भी बहुत ही समय है, उस समय को कम नहीं कहा जाएगा। यदि आप इसमें जुड़ करके तैयारी करते हैं तो देखिए यहाँ प्रश्न कम है। आपको सबसे बड़ा चीज़ होता है क्या है, जेसीईआरटी में प्रश्न होता कम है, लेकिन जैक जो होता है देता यहाँ से ज़्यादा है। तो कम प्रश्न पढ़ के ज़्यादा नंबर उठाना है तो आपके लिए एक ही ऑप्शन ओनली फॉर जेसीईआरटी है, तो आप अभी जुड़ जाइएगा। ठीक है, चलिए देखिए यहाँ पर यदि आप एक से पाँच शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं तो यह आपका जीएस सेक्शन के अंतर्गत काम कर रहा है, और छः से आठ शिक्षक की तैयारी कर रहे हैं तो यह आपके लिए राजनीति या आपके लिए जो है यहाँ पर सामाजिक विज्ञान, सामाजिक विज्ञान के अंतर्गत काम कर रहा है। और दूसरे में जो भाषा शिक्षक है, जो भाषा शिक्षक हैं उनके लिए भी काम कर रहा है, जो सामाजिक विज्ञान ऑप्शन रखे हैं। ठीक है, तो चलिए प्रश्न देखते हैं यहाँ पर। आ, विश्व का सबसे बड़ा एवं लिखित संविधान किस देश का है? ठीक है, देखिए प्रश्न पूछ दिया है आपका, यूपी टेट में तीन बार पूछा है ये प्रश्न। ठीक है, एमपी टेट में एक बार पूछा है ये प्रश्न, बिहार टेट में एक बार ही पूछा है प्रश्न। ठीक है, तो इस तरह से देखिए प्रश्न आया हुआ है। तो विश्व का सबसे बड़ा और लिखित संविधान किस देश का है? आपके पास ऑप्शन दिया है यहाँ पर भारत, चीन, अमेरिका या ऑस्ट्रेलिया, किसका है? ठीक है, तो विश्व का सबसे बड़ा और लिखित संविधान जो है वो आपका भारत देश का है। देखिए गर्व महसूस कीजिए, आप सभी गर्व महसूस कीजिए, भारत का है, ठीक है। प्रश्न आने वाला है आपके भी एग्जाम में, तो आप सभी जुड़ जाइएगा, ठीक है। देखिए इसमें लास्ट में आपको हम कुछ ट्रिक भी देंगे, इसमें एकदम अंतिम तक आप बने रहिएगा, वीडियो के अंतिम तक। इसमें लास्ट में आपको क्या मिल रहा है, ट्रिक भी मिलेगा, जो कि आपको यहाँ पर जो है संविधान की सूची यानी संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में कौन कौन विषय आते हैं उसका ट्रिक से भी हम बताएंगे, इसलिए वीडियो के अंत तक जुड़े रहिएगा, बने रहिएगा, देखते रहिएगा, वीडियो को स्किप करके कहीं भी मत जाइएगा, ठीक है। सारे प्रश्न इसके इंपॉर्टेंट होते हैं जेसीईआरटी के, इसलिए एक भी यहाँ पर प्रश्न छूटे नहीं, इसके लिए आप सभी चैप्टर को पढ़ लेना है आपको, ठीक है। एक बार चलिए, इसमें कौन संविधान की सूची में शामिल है, इसमें कौन संविधान की सूची में शामिल है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या सभी, ठीक है। तो संघ की सूची में कौन शामिल है, संघ सूची भी है, राज्य सूची भी है, समवर्ती सूची भी, यानी तीनों सूची को शामिल किया गया है संघ की सूची में। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट देखिएगा, संघ सूची पर कानून कौन बनाता है, संघ सूची पर, संघ सूची पर कानून कौन बनाता है आपको बताना है, ठीक है। संघ सूची जो होता है उस पर कानून कौन बनाता है ये बताना है, राज्य सरकार, केंद्र सरकार, दोनों या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए हमारे यहाँ जो संघ सूची होती है, संघ सूची होती है, ठीक है, संघ सूची, उस पर जो कानून बनाने का अधिकार है उस पर अधिकार होता है केंद्र सरकार का। किसका अधिकार होता है, केंद्र सरकार का कानून बनाने का अधिकार होता है। तो संघ सूची पर कानून कौन बना सकता है, केंद्र सरकार बना सकता है, याद रखिएगा, ठीक है। प्रश्न कहाँ कहाँ आया, प्रश्न देखिए आपका you, UP TET में आया, किसमें आया, यूपी टेट में आया, एमपी टेट में आया, सीजी टेट में आया और यहाँ पर कहिए तो असम टेट में आया, तीनों जगह ये प्रश्न आया। तो देखिए संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची, इसको देखना कभी मत भूलिएगा। इसका ट्रिक भी नीचे दिया गया है, इसलिए लास्ट तक जुड़ करके अवश्य देख लीजिएगा, ठीक है। राज्य सूची पर कानून कौन बनाता है, राज्य सूची पर कानून कौन बनाता है। देखिए प्रश्न कहाँ से आते हैं, जेसीईआरटी से रहते हैं और लोग पढ़ते नहीं है, कहते हैं कहाँ से आया, तो जेसीईआरटी से आया, केंद्र सरकार, राज्य सरकार, दोनों या कोई नहीं, ठीक है। तो राज्य सूची पर कानून कौन बनाता है, कानून बनाने का जो अधिकार है, देखिए राज्य सूची है, इसलिए इस पर नया नया कानून बनाने का जो अधिकार है वो राज्य सरकार के पास सुरक्षित है, यानी राज्य सरकार बनाती है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न हो जाएगा आपका बी, इसका राइट आंसर हो गया। अगला प्रश्न है, समवर्ती सूची पर कानून कौन बना सकता है, समवर्ती सूची पर कानून कौन बना सकता है, ये सीजी टेट का प्रश्न है और आपका ये किसका प्रश्न है, बंगाल टेस्ट का प्रश्न है, ठीक है। तो दो जगह ये प्रश्न आया हुआ था कि समवर्ती सूची पर कानून कौन बना सकता है, संघ सरकार, केंद्र सरकार, राज्य सरकार, केंद्र एवं राज्य सरकार दोनों। तो देखिए समवर्ती सूची वही होता है जिसमें केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों का अधिकार होता है, केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों का अधिकार होता है, वही समवर्ती सूची में आता है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, इसका राइट आंसर डी हो गया। समवर्ती सूची में, समवर्ती सूची में यदि दोनों सरकार के बीच मतभेद होता है, मान लीजिए कि राज्य सरकार किसी और का है और केंद्र में सरकार किसी और का है और कोई कानून बनाना है, तो उसमें क्या होता है, दोनों में पटरी नहीं धुरता है, तो दोनों में पटरी नहीं धुरता है, नहीं धुरता है तो आखिर कोई तो निर्णय लेगा ना, तो इसका लास्ट डिसीजन कौन करेगा, लास्ट निर्णय कौन लेगा, ठीक है। अगर दोनों में नहीं पटा, नहीं सहमति बने, तो इसका अंतिम निर्णय कौन कर सकता है, तो इसका अंतिम निर्णय कौन कर सकता है, आपको ऑप्शन है केंद्र, राज्य, दोनों या कोई नहीं, ठीक है। तो इसका जो अंतिम डिसीजन कर सकता है वो केंद्र सरकार के पास सुरक्षित रहता है, इसका अंतिम निर्णय केंद्र सरकार ही करेगी, ठीक है। शिक्षा किस सूची का विषय, याद रखिएगा, शिक्षा किस सूची का विषय है। ये विषय वाला जो प्रश्न है कि किस सूची में जाएगा ये विषय, यहाँ से एक प्रश्न आपका लटकेगा, यहाँ से एक प्रश्न आपका झटकेगा, यहाँ से एक प्रश्न आपका रहेगा, ठीक है, याद रखिएगा। तो इसको देख लीजिएगा, इसी का संघ सूची राज्य सूची का नीचे आपको ट्रिक के साथ जिसका जो विषय है वो सारा चीज़ हमने क्लियर कर दिया गया है, लेकिन अभी जो जो आए हैं उसको देख लीजिए, अंतिम में आपको नीचे मिलेगा इसका ट्रिक सभी का, ठीक है, संघ सूची का भी, राज्य सूची का भी और समवर्ती सूची का भी कि कौन कौन विषय किसमें जाएगा, ठीक ना। चलिए देखिए, तो शिक्षा किस सूची का विषय है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या कोई नहीं, ठीक है। प्रश्न यह जो है बहुत ही एम वी वी आई है, मतलब एक हज़ार एक बारी पूछा गया प्रश्न है शिक्षा वाला, और सभी राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा में आ गया है, सभी राज्यों के शिक्षक पात्रता परीक्षा में आ भी गया है। तो देखिए यहाँ पर तो शिक्षक पात्रता परीक्षा सबसे कम हुआ है, इसलिए यहाँ नहीं आया है, हो सके कि अबर वाला में आपका आ जाए, ठीक है। तो शिक्षा किस सूची का विषय है, शिक्षा समवर्ती सूची का विषय है, याद रखिएगा, प्रश्न आया हुआ था, ठीक है। तो देखिए हम आपको इसी तरह का मेन मेन प्रश्न निकाल के देते हैं और जैसे आर टी का देते हैं, जहाँ से हर बार भिड़ा था, हर बार भिड़ता है लिखा हुआ, कहीं भी प्रैक्टिस सेट में नहीं भिड़ता है, लेकिन यहाँ तो आपको भिड़ना तय होता है। स्वास्थ्य की सूची का विषय है, संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या कोई नहीं, ठीक है। तो देखिए शिक्षा, शिक्षा इस पर दोनों कानून बनाते हैं, यानी समवर्ती सूची। स्वास्थ्य इस पर दोनों कानून बनाते हैं, तो ये भी समवर्ती सूची में जाता है। तो सेवा, स्वास्थ्य सेवा भी किसमें है, समवर्ती सूची के अंतर्गत रहता है। पर्यावरण किस सूची का विषय है, पर्यावरण किस सूची का विषय है, तो एक हो गया स्वास्थ्य, एक हो गया स्वास्थ्य, एक हो गया शिक्षा, शिक्षा और पर्यावरण। पर्यावरण भी मिला जुला अधिकार होता है राज्य सरकार केंद्र सरकार दोनों का, तो जिस पर राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों का अधिकार होता है उसको समवर्ती सूची कहते हैं, इसलिए राइट आंसर इसका समवर्ती सूची हो जाएगा, ठीक है। क्या हो जाएगा, समवर्ती सूची। देखिए नोट में यहाँ पर दिया हुआ है, नोट में यहाँ पर लिख दिए हैं क्योंकि ये प्रश्न बहुत ही एम वी वी आई है, बहुत ही एम वी वी आई है, इसको छोड़ने का प्रयास मत कीजिएगा आप सभी को, ठीक है। इसको लेके चलिएगा दिमाग में, तो याद रखिएगा शिक्षा, स्वास्थ्य और पर्यावरण, ये तीनों विषय हैं जिस पर केंद्र सरकार और राज्य सरकार दोनों ही सरकार कानून बनाती है और यह समवर्ती सूची का विषय है। ठीक है, तो शिक्षा, स्वास्थ्य और पर्यावरण को याद रखिएगा। प्रश्न ये सब सौ सौ बार, दो दो सौ बार, पाँच पाँच सौ बार पूछ रहा है एकदम, ठीक ना। तीनों को इसलिए हमने इंडिकेट कर दिया, तो आप सभी अभी कभी याद कर लीजिए। देखिए अभी तक जो नहीं जुड़ पाए हैं उनको हम बता देते हैं, उनको हम बता देते हैं जो नहीं जुड़ पाए हैं वो अब टेस्ट सीरीज में शामिल हो सकते हैं, वो अब टेस्ट सीरीज में शामिल हो सकते हैं। ठीक है, जो भी नहीं जुड़े हैं, नए लोग जुड़ना चाहते हैं तो उनके लिए टेस्ट सीरीज का शुरुआत किया जा रहा है और उनकी सारी तैयारी टेस्ट सीरीज में ही हो जाएगी। तो उनके लिए प्रत्येक टेस्ट सीरीज की कीमत दस रखी गई है, दस रुपये प्रत्येक टेस्ट सीरीज की कीमत दस रुपये रखी गई है, जो टेस्ट लगा सकते हैं और कितना मार्क्स आया आप इसमें देख भी सकते हैं। ठीक है, तो टेस्ट सीरीज की शुरुआत बहुत जल्द की जा रही है। तो आप टेस्ट सीरीज जिनको देना होगा वो यहाँ पर nine six three one zero five four two two six पर संपर्क कर सकते हैं और टेस्ट सीरीज में भाग ले सकते हैं। ठीक है, अभी जो यह टेस्ट सीरीज है एक से पाँच शिक्षकों के लिए शुरू किया जा रहा है, एक से पाँच शिक्षकों के लिए शुरू किया जा रहा है। जो एक से पाँच के शिक्षक हैं वो जुड़ने का प्रयास कीजिएगा। ठीक है, चलिए देखिएगा नेक्स्ट, आगे देखिएगा। भूमि, कृषि, पुलिस किस सूची का विषय है? भूमि, कृषि और पुलिस किस सूची का विषय है? भूमि, कृषि और पुलिस किस सूची का विषय है? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या कोई नहीं। ठीक है, तो भूमि है, कृषि है, पुलिस है। भूमि पर किसका अधिकार होता है? राज्य सरकार का। कृषि पर राज्य सरकार का, पुलिस पर राज्य सरकार का। ठीक है, तो ये सभी जो है आपका राज्य सरकार के अंतर्गत आते हैं, यानी भूमि हो गया, कृषि हो गया, पुलिस हो गया, ये सभी राज्य सूची का विषय है। सुरक्षा, वित्त, संचार, सुरक्षा, वित्त, संचार, ठीक है, आ, किस सूची का विषय है? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या कोई नहीं। ठीक है, तो देखिए सुरक्षा, ये सुरक्षा जो है ये राष्ट्रीय स्तर का हो गया, केंद्र स्तर का, वित्त जो है केंद्र स्तर का हो गया, संचार जो है केंद्र स्तर का हो गया। तो ये केंद्र स्तर का हो गया, तो केंद्र स्तर पर जो भी निर्णय लेते हैं वो संघ सूची में जाता है। किसमें जाता है? संघ सूची में। तो सुरक्षा है, वित्त है, संचार है, ये सभी किस सूची में जाएंगे? संघ सूची, राज्य सूची, समवर्ती सूची या कोई नहीं। तो देखिए ये जाएगा किसमें? संघ सूची में चला जाएगा। किसमें चला जाएगा? संघ सूची में। और कौन कौन किसमें जाएगा उसके लिए नीचे ट्रिक भी है, बस कुछ देर रुक जाइए, एक मिनट, उसके बाद आपको ट्रिक सारा कुछ मिल जाएगा। उसके बाद आप यहाँ से याद कर लीजिएगा। केंद्र स्तर पर कार्य कार्यपालिका का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? केंद्र स्तर पर कार्यपालिका का संवैधानिक अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या कोई नहीं। तो केंद्र स्तर पर जो संवैधानिक अध्यक्ष होता है वो आपका यहाँ पर होता है राष्ट्रपति, ठीक है। कौन होता है? राष्ट्रपति ही होते हैं। मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है आपको बताना है, ठीक है। तो जो हमारे मंत्रिपरिषद होते हैं उनका अध्यक्ष कौन होता है? राष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति, प्रधानमंत्री या मुख्यमंत्री, ठीक है। तो मंत्रिपरिषद की जो बैठक करते हैं वो कौन करते हैं? प्रधानमंत्री करते हैं। तो उनके जो प्रधान होते हैं, अध्यक्ष होते हैं, वो यहाँ पर प्रधानमंत्री ही होते हैं मंत्रिपरिषद का, ठीक है। प्रश्न यूपी में आया, एमपी में आया, सीजी में आया और असम में आया, तीनों जगह, चारों जगह ये प्रश्न आ गया है। आप सभी का बारी है, आपका भी यहाँ पर आ सकता है। मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? प्रश्न बहुत ही एमवीवीआई है, एमवीवीआई है। सभी राज्यों के शिक्षक पात्रता में पूछा पूछा गया है, आपको भी यहाँ से प्रश्न आ सकता है। लोकसभा, राज्यसभा, विधानसभा या कोई नहीं, ठीक है। तो मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? तो मंत्रिपरिषद कहाँ बैठते हैं? लोकसभा में। कहाँ बैठते हैं? लोकसभा में। तो मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी है? लोकसभा के प्रति उत्तरदायी होता है, ठीक है। तो मंत्रिपरिषद किसके प्रति उत्तरदायी होता है? लोकसभा के प्रति। राइट आंसर इसका ए हो जाएगा। उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? ठीक है, उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय, उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीश की नियुक्ति कौन करता है? प्रधानमंत्री, राज्यपाल, राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति, ठीक है। तो उच्चतम न्यायालय हो या उच्च न्यायालय, उसके न्यायाधीश की नियुक्ति जो करता है वो आपका यहाँ पर राष्ट्रपति करते हैं। कौन करते हैं? उनकी नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है, ठीक है। अगला प्रश्न है, उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जा सकता है, किसके द्वारा हटाया जा सकता है? न्यायाधीश को, जज को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? राष्ट्रपति के द्वारा, उपराष्ट्रपति के द्वारा, महाभियोग के द्वारा या कोई नहीं, ठीक है। तो उच्चतम न्यायालय या उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाया जा सकता है, वो है आपका देखिए यहाँ पर महाभियोग के द्वारा। किसके द्वारा? महाभियोग के द्वारा हटाया जा सकता है, ठीक है। मौलिक अधिकारों को संविधान की कहा जाता है, मौलिक अधिकार को संविधान का क्या कहा जाता है? ठीक है, तो मौलिक अधिकार को संविधान की क्या कहा जाता है? भाई, बहन, आत्मा या कोई नहीं। तो मौलिक अधिकार को संविधान की आत्मा कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आत्मा कहा जाता है। प्रश्न बहुत ही इंपॉर्टेंट है, प्रश्न एक हज़ार एक बार पूछ दिया गया है आपके एग्जाम में, आपका भी यहाँ पर प्रश्न आने जा रहा है, तो आप सभी इसको देख करके ही जाइएगा JTET के लिए, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, संविधान के भाग, संविधान के भाग में मौलिक अधिकार का उल्लेख है, ठीक है। संविधान के भाग, संविधान के भाग कितने में मौलिक अधिकार का उल्लेख है, ठीक है। तो संविधान का भाग जो तीन है, कौन है? तीन है, इसमें मौलिक अधिकार का उल्लेख है, याद रखिएगा, ठीक है। और मौलिक अधिकार अनुच्छेद कितना से कितना तक है? तो अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक जो है आपका मौलिक अधिकार है। देखिए प्रश्न यही है, प्रश्न यही है कि संविधान के अनुच्छेद बारह से लेकर के पैंतीस तक जो है मौलिक अधिकारों का उल्लेख है। बारह से लेकर पैंतीस तक किसका उल्लेख है? मौलिक अधिकार कहीं है दिया है मौलिक अधिकार, मौलिक कर्तव्य, मौलिक निवास या कोई नहीं, ठीक है। संविधान के अनुच्छेद बारह से पैंतीस तक जो है आपको मौलिक अधिकार का उल्लेख किया गया है, ठीक है, मौलिक अधिकार का उल्लेख किया गया है। क्लियर। चलिए अगला देखिएगा, प्रारंभ में संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे? प्रारंभ में संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे आपको बताना है, ठीक है। प्रारंभ में संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे? पाँच, छः, सात या आठ, ठीक है। तो प्रारंभ में जो हमको मौलिक अधिकार दिए गए थे वो सात मौलिक अधिकार थे, ठीक है, सात मौलिक अधिकार थे, लेकिन इसमें से मौलिक अधिकार को हटाया गया है और वर्तमान में मौलिक अधिकारों की संख्या को कम कर दिया गया है। ये प्रश्न बहुत ही एम बी आई है, यूपी टेट में भी आ गया, सीजी टेट में भी आ गया, और यहाँ पर जो आपका है सीजी टेट के साथ साथ आप देखिएगा तो बिहार टेट में भी ये प्रश्न पूछ दिया गया है, ठीक है, कि प्रारंभ में संविधान में कितने मौलिक अधिकार थे, ठीक है। देखिए दो चीज़ आप याद रखिएगा, मौलिक अधिकार किसको रखिएगा, मौलिक अधिकार ना, और याद रखिएगा मौलिक अधिकार हो गया, और याद रख लीजिएगा मौलिक कर्तव्य, मौलिक कर्तव्य, ये दोनों में से आना है, ठीक है। ये अनुच्छेद जो है आपको यहाँ पर तीन में दिया गया, ये आपको चार के कम मिलेगा, ठीक है। चलिए देखिएगा तो सात है आंसर याद। वर्तमान में भारतीय संविधान में कितने मौलिक अधिकार है, ठीक है। प्रारंभ में मौलिक अधिकार की संख्या कितनी थी? सात। अब इसमें से एगो हटा दिया गया, किसको? संपत्ति का अधिकार, संपत्ति का अधिकार को हटा दिया गया, ठीक है। <coughs> सात में से एक हटा, बचा कितना? छः, यानी मौलिक अधिकार कौन है, कितने हैं? तो आपका छः है। वर्तमान में कितने हैं? छः है। क्या आप सभी मौलिक अधिकार के नाम को जानना चाहते हैं? तो आपको नीचे अभी इसका ट्रिक दिया जा रहा है। आप सभी मौलिक अधिकार जो छः हैं, छहों का नाम आप याद कर लीजिएगा अभी सिर्फ एक छोटे से ट्रिक के माध्यम से। बस बने रहिएगा, जुड़े रहिएगा। देखिए जहाँ जैसा जरूरी रहता है वैसा आपको इसमें पढ़ाया गया है, जिससे कि आप एकदम सभी चीज़ इसको कवर कर सके। और जैसे आर्टिस्ट से जैक की किताब से बाहर एक जरा सा भी नहीं है, क्योंकि प्रश्न का देखिए अनलिमिटेड है, कोई गिनती नहीं है। लेकिन प्रश्न अभी जैसा झारखंड सरकार ने कहा है कि आपको पूछा जाएगा तो कहाँ से पूछा जाएगा, तो आपको जैसे आर्टिस्ट टेक्स्ट बुक से पूछा जाएगा, तो उसको आपको देख लेना है, ठीक है। किस अधिकार को मौलिक अधिकार की श्रेणी से हटा दिया गया है? कौ, कौन सा ऐसा अधिकार था जो सात गो था, उसमें से किसी को हटाया गया, एक हटा तब तो बना छः ना, तो ये कौन सा अधिकार को हटा दिया गया है? स्वतंत्रता का अधिकार, समानता का अधिकार, संपत्ति का अधिकार या कोई नहीं, ठीक है। तो मौलिक अधिकार की श्रेणी से जो हटा दिया गया वो संपत्ति का अधिकार को हटा दिया गया है, ठीक है, संपत्ति के अधिकार को हटा दिया गया है। क्लियर हो गया। चलिए अगला देखिएगा, प्रारंभ में मौलिक कर्तव्य, देखिए दो गो चीज़, मौलिक कर्तव्य और मौलिक अधिकार दोनों अलग अलग है, कर्तव्य अलग है और अधिकार अलग चीज़ बताता है, ठीक है। प्रारंभ में मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी थी, ठीक है, प्रारंभ में मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी थी? छः, दस, नौ, ग्यारह, ठीक है। तो प्रारंभ में जो हमको मौलिक कर्तव्य दिए गए थे वो दस दिए गए थे। तो देखिए मौलिक अधिकार अधिक था और वो हो गया कम, लेकिन मौलिक कर्तव्य कम था लेकिन वो हो गया अधिक, दस से ग्यारह, याद रखिएगा। यानी मौलिक कर्तव्य बढ़ा है और मौलिक अधिकार घटा है, ठीक है। अब देखिएगा यहाँ पर वर्तमान में मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी है? अभी वर्तमान में जो है वो मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी है? सात है, दस है, ग्यारह है, बारह है। तो मौलिक कर्तव्य बढ़े हैं, इसलिए वर्तमान में एक और मौलिक कर्तव्य मौलिक कर्तव्य जो है बढ़ा दिया गया। उसमें क्या बढ़ाया गया पता है आपको? तो छः से छः से चौदह वर्ष के बच्चों को, छः से चौदह वर्ष के बच्चों को विद्यालय में भेजना अनिवार्य कर दिया गया है। एक कर्तव्य ये माता पिता सभी का बढ़ा दिया गया, तो सभी पर क्या हो जाएगा? केस हो जाएगा। तो ये मौलिक कर्तव्य में डाल दिया गया है, ठीक है। तो आपको क्या है, वर्तमान में मौलिक कर्तव्य की संख्या कितनी है? सात है, दस है, ग्यारह या बारह है, तो बढ़ गया ग्यारह हो जाएगा, ठीक है, बढ़ के ग्यारह हो जाएगा। ग्यारहवें मौलिक कर्तव्य में क्या जोड़ा गया? ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य आखिर बना, ठीक है, दस को था, ग्यारहवां बना, तो ग्यारहवां में क्या जोड़ा गया? यही प्रश्न पूछा गया था, यही प्रश्न आपका JTET में भी पूछा गया था, ठीक है, JTET में पूछा गया था। छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा, संपत्ति रखना, पर्यावरण की रक्षा करना या कोई नहीं। तो यही ग्यारहवां मौलिक कर्तव्य में छः से चौदह वर्ष के बच्चों को नया संशोधन करके जोड़ा गया कि सभी को शिक्षा देना अनिवार्य कर दिया गया, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, किस अनुच्छेद में छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का उल्लेख है? वो अनुच्छेद कौन सा है? वो अनुच्छेद कौन सा है जिसमें निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा उल्लेख किया गया है? इक्कीस का, तेईस, चौबीस या बाईस। तो वो इक्कीस था, इक्कीस के क में इसको जोड़ दिया गया है, इक्कीस के क में इसको जोड़ दिया गया है। और वहाँ पर बताया गया है कि छः से चौदह वर्ष के बच्चों को यहाँ पर सभी का कर्तव्य बनता है कि उनको विद्यालय पहुँचाएँ और उनका जो है यहाँ पर निःशुल्क अध्ययन करवाएं, ठीक है। चलिए देखिएगा अगला, छः से चौदह वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का उल्लेख किस संविधान संशोधन के तहत किया गया, ठीक है। तो देखिए छः ये जो है आपका किया गया, जो जोड़ा गया है वो 2002 में, यानी ये कौन सा संशोधन, बयालीसवां, चौवालीसवां, छियासीवां, इकसठवां, ठीक है। तो बयालीसवां संविधान तो ये आपको मिनी या लघु हो गया, चौवालीसवां में हटाया जाता है। और ये जो छः से चौदह वर्ष के बच्चा वाला किया गया है वो देखिए छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम में 2002 वाला अधिनियम में लागू किया गया। इसको पहले से नहीं था, 2002 ईस्वी में छियासीवां संविधान संशोधन करके इसको लागू किया गया और इसको 21 के 21 क में जोड़ दिया गया है, ठीक है। तो याद रखिएगा छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002 के तहत 6 से 14 वर्ष के बच्चों को निःशुल्क एवं अनिवार्य शिक्षा का प्रावधान किया गया है। और यह अनुच्छेद किसमें है? तो यह अनुच्छेद 21 क में है। किसमें? 21 क में है, ठीक है। चलिए अगला देखिएगा, शिक्षा का अधिकार विधेयक को को पारित किया गया, कब पारित किया गया? शिक्षा का अधिकार विधेयक को कब पारित किया गया? शिक्षा का अधिकार अधिनियम 4 अगस्त 2009, 4 अगस्त 2010, 15 अगस्त 2011 या 20 अगस्त 2012 कब पारित किया गया? ठीक है, तो देखिए पारित जो किया गया इसको 2009 में, 4 अगस्त 2009 को पारित किया गया शिक्षा का अधिकार अधिनियम, राइट टू एजुकेशन एक्ट। ठीक है, शिक्षा का अधिकार अधिनियम पारित कब किया गया वहाँ से विधेयक से? तो 2009 ईस्वी में। ठीक है, तो 2009 ईस्वी में पारित हो गया, लेकिन लागू कब किया गया? तो लागू जो आपको किया गया वो आपको यहाँ पर किया गया। देखिए, हाँ देखिए प्रश्न भी आ गया कि शिक्षा का अधिकार कानून लागू किया गया, कब किया गया? 1 अप्रैल 2008, 1 अप्रैल 2009, 1 अप्रैल 2010, 1 अप्रैल 2011। ठीक है, तो शिक्षा का अधिकार कानून कब लागू किया गया? तो शिक्षा का अधिकार कानून जो लागू किया गया है वो आपको देखिए 1 अप्रैल 2010 से लागू किया गया है। कब से लागू किया गया है? 1 अप्रैल 2010 से लागू किया गया है। और यह प्रश्न अब तक जो है इक्यावन बार पूछा गया है, अब तक इक्यावन बार। देखिए इतना कम समय में इतना ज़्यादा बार आ गया है, तो इसलिए याद रखिएगा शिक्षा का अधिकार अधिनियम पारित कब किया गया? तो 2009 ईस्वी में। लागू कब किया गया? तो 2010 ईस्वी अप्रैल में। ठीक है, याद रखिएगा ना। और किसके द्वारा? तो छियासीवां संविधान संशोधन अधिनियम 2002। देखिए आप टीचिंग लाइन में जा रहे हैं, आप किस में जा रहे हैं? टीचिंग लाइन का परीक्षा देने जा रहे हैं, तो यहाँ से प्रश्न बनता है, यहाँ से प्रश्न बनता है कि आएगा, तो इसलिए आप सभी देख करके ही जाइएगा, इसको छोड़ के मत जाइएगा। देखिए हम तो आपको, आप सभी को इतना अच्छा तैयारी करवाना चाह रहे हैं कि सभी कोई पास करे। सिर्फ पाँच सौ रुपये में आपकी तैयारी करवाई जा रही है, सिर्फ पाँच सौ रुपये में जे सी आर टी का क्लास सिक्स टू टेन तक का कंप्लीट हम करवा रहे हैं। ठीक है, अब बाकी लोग जो ये कंप्लीट का तो फी पाँच सौ रुपये हमने ले लिया आपसे, लेकिन अब जो यहाँ पर आपका टेस्ट सीरीज चलाया जाएगा, अब आपको कौन सा चला जाएगा, अब यहाँ पर सब्जेक्ट समाप्ति होती है और टेस्ट सीरीज चलाया जाएगा। ठीक है, तो टेस्ट सीरीज में जो भाग लेना चाहते हैं वो दस रुपये दे करके यहाँ पर टेस्ट सीरीज में भी जुड़ सकते हैं। जो टेस्ट सीरीज में जुड़ेंगे उन्हीं का सिर्फ टेस्ट लिया जाएगा, बाकी का टेस्ट यहाँ पर नहीं लिया जाएगा। ठीक है, तो आप सभी प्रिपेयर हो जाएं, आप सभी को जितना पढ़ा दिया गया आप टेस्ट सीरीज की शुरुआत कर दी जाएगी, तो आप सभी टेस्ट सीरीज में अवश्य जुड़ेंगे। ठीक है, तो जो नए हैं, जो अब तक हमारे साथ नहीं जुड़े हैं, उनको भी यह वीडियो मिलता है और वह टेस्ट सीरीज में भाग ले सकते हैं। तो दस रुपया प्रतिदिन फ़ोनपे या गूगल पे इस number nine six three one zero five four two two six पर संपर्क करके टेस्ट में भाग ले सकते हैं। देखिए टेस्ट ज़्यादा समय का नहीं है, प्रत्येक दिन आपको बीस बीस प्रश्न का टेस्ट लिया जाएगा। कितने प्रश्न का लिया जाएगा? बीस प्रश्न का यह टेस्ट सीरीज होगा, जो इसके लिए आपको एक नियत समय के अंदर जो है आपको व्हाट्सएप पर जाएगा यह प्रश्न और आपको बना करके सेंड कर देना है और उसके बाद आपको बताना है कि कितना सही हुआ अपनी ईमानदारी से। ठीक है, तो आपको ये क्लियर करते चलना है। तो चलिए देखते हैं अगला।
मूल कर्तव्य को किस भाग में जोड़ा गया है? मूल कर्तव्य को किस भाग में जोड़ा गया है? ठीक है, मूल कर्तव्य को किस भाग तीन, भाग तीन का, भाग चार या भाग चार का? तो देखिए भाग चार के क में, भाग चार के क में मूल कर्तव्य को जोड़ा गया है। और मौलिक अधिकार तो इसके पहले आपको क्लियर हो गया। मूल कर्तव्य को जोड़ा गया, जोड़ने वाला चीज़ देखिए बयालीसवां में, बयालीसवां में जो नया नया चीज़ जोड़ा गया है, बहुत पहले का चीज़ जो है, ये नया नया तो नहीं, तो वो बयालीसवां संविधान संशोधन, चौवालीसवां, छियासीवां या कोई नहीं, ठीक है। तो बयालीसवां संविधान संशोधन अधिनियम जो है, जो उन्नीस सौ छिहत्तर ईस्वी में हुआ था, उसी में मूल कर्तव्य को शामिल किया गया है, ठीक है, मूल कर्तव्य को शामिल किया गया है। धर्मनिरपेक्षता का शाब्दिक अर्थ है, धर्मनिरपेक्षता का शाब्दिक अर्थ है धर्म का निरादर करना, धर्म का लगाव नहीं रखना, धर्म के प्रति निरपेक्ष भाव का होना, धर्म के प्रति आस्था नहीं रखना, ठीक है। तो धर्मनिरपेक्षता का शाब्दिक अर्थ क्या होगा? तो धर्मनिरपेक्षता का शाब्दिक अर्थ है धर्म के प्रति निरपेक्ष भाव का होना, धर्म के प्रति निरपेक्ष भाव का होना यह धर्मनिरपेक्षता का अर्थ है। वैसे अधिकार जो व्यक्ति को जन्म से प्राप्त होते हैं, वैसे अधिकार जो व्यक्ति को जन्म से प्राप्त होते हैं कहलाते हैं, क्या कहलाते हैं? मानव अधिकार, मौलिक अधिकार, मूल कर्तव्य या धर्मशीलता, ठीक है। तो वैसे व्यक्ति जो जन्म से ही प्राप्त होते हैं वो मानव अधिकार होते हैं। कौन होते हैं? मानव अधिकार होते हैं, ठीक है। अगला है मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है। प्रश्न ये पूछा गया है, मानवाधिकार दिवस मनाया जाता है 10 दिसंबर, 10 नवंबर, 10 अक्टूबर, 10 अप्रैल, ठीक है। तो मानवाधिकार दिवस कब मनाया जाता है? सभी मानव को जो जन्म से अधिकार प्राप्त होते हैं उसी को मानव अधिकार कहते हैं। और मानवाधिकार दिवस जो है वो 10 दिसंबर को, 10 दिसंबर को यहाँ पर मनाया जाता है। मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? मानवाधिकार आयोग का गठन कब किया गया? उन्नीस सौ बानवे ईस्वी, उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी, उन्नीस सौ चौरानवे ईस्वी या उन्नीस सौ पंचानवे ईस्वी में? तो मानवाधिकार आयोग का जो गठन है वो आपको यहाँ पर किया गया है, आप देख लीजिएगा इसको, उन्नीस सौ तिरानवे ईस्वी में मानवाधिकार आयोग का गठन किया गया। अगला प्रश्न है, डॉट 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 समिति के रिपोर्ट के आधार पर संविधान में मूल कर्तव्य को शामिल किया गया। किस समिति के रिपोर्ट के आधार पर यहाँ पर जो है संविधान में मूल कर्तव्य को शामिल किया गया? स्वर्ण सिंह समिति, पंजाब सिंह समिति, गिरनार सिंह समिति की रिपोर्ट के आधार पर, ठीक है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा स्वर्ण सिंह समिति के आधार पर जो है यहाँ पर आपको शामिल किया गया है। देखिए अब एक चीज़ यहाँ पर ट्रिक अब आ रहा है आपका, मौलिक अधिकार का नाम याद रखने का ट्रिक। मौलिक अधिकार कितने हैं आपको पता है ना? वर्तमान में मौलिक अधिकार छः हैं। तो कभी-कभी प्रश्न पूछता है कि इसमें मौलिक अधिकार कौन-कौन है, नाम देखें। तो मौलिक अधिकार का नाम याद रखने का एक ही ट्रिक आपको मिलेगा यहाँ पर जो आपको दिया गया है, ठीक है। क्या है?
समस्त शोध संस्कृति के उपचार में है, समस्त शोध संस्कृति के उपचार में है, इतना ही आपको पढ़ना है, ठीक है। देखिए समस्त शोध संस्कृति के उपचार में है, कहावत है कि जो पहले की संस्कृति है उसी में सभी चीज़ें जुड़ी हुई होती है, तो उसी को हम लोग कहते हैं समस्त शोध संस्कृति के उपचार में है। समस्त का मतलब है देखिए समानता का अधिकार, ठीक है, सम का मतलब इसमें है समानता का अधिकार, और सत का मतलब है देखिए स्वतंत्रता का अधिकार, ठीक है। तो पहला हो गया समानता का अधिकार, दूसरा हो गया स्वतंत्रता का अधिकार, और तीसरा शोध में दो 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 अक्षर हैं, सो और ध, तो सो से है शोषण के विरुद्ध अधिकार, शोषण के विरुद्ध अधिकार, और ध से है धार्मिक स्वतंत्रता का अधिकार। संस्कृति का मतलब है सांस्कृतिक एवं शिक्षा संबंधी उपचार, और उपचार का मतलब है संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। चलिए एक बार इसको देख लेते हैं हम लोग यहाँ पर इस तरह से प्रक्रिया देखिए जो बनाया हुआ है। आ, समस्त शोध सांस्कृतिक उपचार में है, दो बार तीन बार लिख लीजिएगा ना तो ये आपको याद हो जाएगा। और कहीं भी अभी तक आपको जो है यहाँ पर याद करने के लिए हमको लगता है कि नहीं मिला होगा, तो आपको देखिए इसीलिए आप लोग को हम सब तरह से सरल बनाते हैं आपके कंसेप्ट को, चाहे वो ट्रिक लेना हो चाहे बेसिक कंसेप्ट लेना हो, और जो एग्जाम में जो आना है उसको धराना ही मकसद है। इसलिए जो लोग अभी तक भी नहीं जुड़ पाए, आज भी देखिए आप पाँच सौ रुपये में जुड़ सकते हैं। अभी भी पाँच सौ रुपये में जुड़ करके class सिक्स टू टेन तक का जे सी आर टी का जिसने कंप्लीट किया वो तो समझिए कि सिक्सटी परसेंट पासिंग मार्क्स आने में कोई भी नहीं रोक सकता है, चाहे वो एक से पाँच की तैयारी कर रहे हैं चाहे वो छः से आठ की तैयारी कर रहे हैं, तो आपका पासिंग तो यहाँ से होना फिक्स है, ठीक है। तो आप सभी अभी कभी वीडियो देखने के बाद जरूर जुड़ जाइएगा, जिससे कि आपको पछतावा नहीं रहे। परीक्षा में जाने से दो दिन पहले भी अगर ये नोट्स लेके आप देखते हैं तो ये सबसे आपका ऑथेंटिक नोट्स होगा, अन्य किताब की अपेक्षा बहुत ही कम प्रश्न इसमें है, बहुत ही कम इसमें बताया गया है। तो समस्त में सम से, यहाँ पर देखिए सम से है समानता का अधिकार, सत्य से है स्वतंत्रता का अधिकार, शोध में सो से है शोषण के विरुद्ध अधिकार, ध से है धार्मिक स्वतंत्रता एवं उपचारों का अधिकार, संस्कृति से संस्कृति एवं शैक्षणिक अधिकार, और उपचार का मतलब संवैधानिक उपचारों का अधिकार, ठीक है। यही चीज़ है, और यही संविधान और उपचारों के अधिकार को संविधान की आत्मा भी कहा जाता है, याद रखिएगा, बहुत बार प्रश्न पूछा गया है, ठीक है। चलिए अब देखिएगा, अब अगला ट्रिक है संघ सूची में आने आने वाले विषय का नाम याद रखने का ट्रिक। संघ सूची में कौन कौन विषय आएगा आपको याद रखना है, क्योंकि यहाँ से प्रश्न एक निकल के आता है, ठीक है। तो कह रही यूं रमा, कौन, यूं रमा बेबी आज रेडो संग नहीं चली गए। कोई कहता है ना कि यूं ही रमा जो है यूं यूं ही रमा जो है, यूं ही रमा जो है आशीष के साथ नहीं भाग गई, तो वही चीज़ यहाँ पर कह रहा है, यूं ही यूं ही रमा बीबी आज रेडो संग नहीं गई। तो याद रखिएगा यूं रमा बीबी आज रेडो संग नहीं गए। अब देखिए यहाँ पर, यहाँ सबको लिख लीजिए, यहाँ पर सबको लिख लीजिए, ठीक है। तो देखिए हो गया यू रमा बेबी आज रेडो संग नहीं गए। तो यू का मतलब है युद्ध, यानी युद्ध जो है किसका विषय है। र का मतलब है रक्षा, रक्षा किसका विषय है। तो ये सभी संघ सूची का विषय चल रहा है। किसका चल रहा है? संघ सूची के आने वाले विषयों को यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं, ठीक है। तो संघ सूची का विषय है। विदे यू रमा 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 में माँ मतलब मामले, विदेशी मामले, बे से बैंकिंग, बी से बीमा, आ से आयकर, ज से जनगणना, रे से रेल, रे से रेल और डा से डाक। यानी आपको संघ सूची में कौन-कौन विषय आएगा, संघ सूची में कौन-कौन विषय आते हैं, तो देखिए यहाँ पर याद रखिएगा, यू रमा बेबी आज रेडो संग भाग गए, यूं ही रमा बेबी आज रेडो संग भाग गए। यू का मतलब युद्ध, र का मतलब रक्षा, मा का मतलब विदेशी मामला, बे का मतलब बैंकिंग, बी का मतलब बीमा, आ का मतलब आयकर और ज का मतलब जनगणना, रे का मतलब रेल और डाक का मतलब डाक। ये सभी किसका है? तो ये सभी संघ सूची का विषय है। ये सभी किसका विषय है? संघ सूची का विषय है। क्लियर? चलिए अगला देखिएगा, राज्य सूची के अंतर्गत आने वाले विषयों का नाम याद रखने का ट्रिक। राज्य सूची के अंतर्गत कौन-कौन विषय आएगा उसका नाम याद रख लीजिएगा, ठीक है, उसका नाम याद रख लीजिएगा। इसका नाम रखने का याद देखिए एक ट्रिक हमने बनाया है आप सभी के लिए। कृष्ण न्याय पूजे, कृष्ण नाम है, कृष्ण नाम है, वो क्या पूजता है? न्याय, वो न्याय की पूजा करता है। कृष्ण किसकी पूजा करता है? न्याय की पूजा का पूजा करता है। और ये किस में चला जाएगा? तो राज्य सूची में चला जाएगा। किस में चला जाएगा? राज्य सूची में। अब देखिए इसका क्या क्या होता है। तो देखिए यहाँ पर लिखा हुआ है, इसको एक बार पढ़ लीजिए। क्री और स, कृष्ण न्याय, न्याय पूजे, पूजे, कृष्ण न्याय पूजे, इसी से हो गया, ठीक है। अब देखिए क्री का मतलब है कृषि, राज्य सूची का विषय। स का मतलब है सिंचाई, राज्य सूची का विषय। न्याय का मतलब है न्याय, राज्य सूची का विषय। पू का मतलब है पुलिस, राज्य सूची का विषय। जे का मतलब है जेल, राज्य सूची का विषय, ठीक है। यानी कृषि, सिंचाई, न्याय और पुलिस और ये सभी जेल, ये किसका है? तो ये जो है आपका राज्य सूची का विषय है। क्लियर हो गया है। चलिए अगला देखिए, समवर्ती सूची के अंतर्गत आने वाले विषय का नाम याद रखने का ट्रिक। समवर्ती सूची के अंतर्गत कौन-कौन विषय आएंगे उसका नाम याद रखने का छोटा सा ट्रिक है, बहुत ही छोटा सा ट्रिक है। श्री शिव जानकार हैं, शिव जी क्या है? जानकार है, अर्धंगी है, तो वही याद रखिएगा, श्री शिव जानकार हैं। और श्री में स है, याद रखिएगा ये समवर्ती सूची चल रहा है, याद रखिएगा ये समवर्ती सूची चल रहा है, ठीक है। तो चलिए देखिए, श्री शिव जानकार हैं से क्या हो गया? तो देखिए यहाँ पर श्रमिक संघ, श्रमिक संघ, श्री से श्रमिक संघ, सी से शिक्षा, व से वन, जान से जानवर ना, श्री सिंह यानी श्रमिक वाले लोग, ये ये जो है आपका समवर्ती सूची में, शिक्षा समवर्ती सूची में, शिव में वन वन समवर्ती सूची में, जानकार जानकार में जानवर जानवर, ठीक है, जानवर हैं, और कार कार से कारखाना, ये सभी जो है समवर्ती सूची का विषय है। क्लियर हो गया ना? तो आपको देखिए यहाँ पर राज्य सूची पता चल गया, केंद्र सूची, समवर्ती सूची में कौन कौन विषय आएंगे, उसके अंतर्गत कौन कौन प्रश्न आए वो बता दिया गया, मौलिक अधिकार बता दिया गया, मौलिक कर्तव्य बता दिया गया। देखिए अगर इससे प्रश्न अलग से अगर लूसेंट से जाकर पढ़ते रहिएगा तो पाँच हज़ार प्रश्न मिलेगा, पगलाइएगा, है ना। इसलिए कम पढ़िए, जैसे आर टी पढ़ के जाइए और रिजल्ट लेके आइए ना। अभी तक भी नहीं जुड़े हैं तो आज भी जुड़ जाइए, अभी भी परीक्षा का घोषणा तो हो चुका है, इसलिए आप सभी तुरंत तुरंत जुड़ करके तैयारी में लग जाइए। अभी भी लगेगा तो आपका हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। संविधान लागू होने के समय देखिए यहाँ पर इसकी संख्या को देख लीजिएगा। संविधान लागू होने के समय संघ सूची में संतानवे विषय थे और वर्तमान में अंठानवे विषय हैं। पूछेगा संघ सूची में प्रारंभ में कितने विषय थे तो संतानवे, वर्तमान में कितने हैं अंठानवे। क्लियर। चलिए अगला देखिएगा। संविधान लागू होने के समय प्रारंभ में राज्य सूची में छियासठ विषय थे, लेकिन वर्तमान में बासठ विषय हैं। ठीक है, संविधान लागू होने के समय आरंभ में कितना था? छियासठ विषय था, लेकिन वर्तमान में कितना विषय है? बासठ विषय है। किसमें? राज्य सूची का। ठीक है, चलिए अगला देखिएगा। प्रारंभ में समवर्ती सूची में सैंतालीस विषय थे और वर्तमान में बावन विषय है। समवर्ती सूची में सैंतालीस थे, वर्तमान में बावन हो गए। ठीक है, अब यहाँ पर प्रश्न उसी का है, राज्य सूची में कितने विषय हैं? छियानवे, संतानवे, अंठानवे, निन्यानवे या बासठ। ठीक है, राइट आंसर इसका ई है बासठ। समवर्ती सूची में कितने विषय हैं? इक्यावन, बावन, सैंतालीस, अड़तालीस या कोई नहीं। तो वर्तमान में कितना है? बावन है। तो इस तरह से यहाँ पर देखिए आपको जो भी प्रश्न बने थे जे सी आर टी का उसको हमने निकाल दिया है। तो आप सभी के लिए एक सूचना आवश्यक है कि आप जो शिक्षक टेस्ट सीरीज में भाग लेना चाह रहे हैं, टेस्ट सीरीज की शुरुआत की जा रही है जिसमें सभी राज्यों के आए हुए प्रश्न पत्र भी रहेंगे। तो आप यहाँ हमारे मोबाइल नंबर से संपर्क कर लेंगे और टेस्ट सीरीज में जो अभी तक नहीं जुड़े हैं, प्रत्येक दिन दस टेस्ट दस रुपये में आपको टेस्ट सीरीज लगवाई जाएगी। तो जो अभी तक नहीं जुड़े हैं वो टेस्ट सीरीज में भी भाग ले सकते हैं, जो कि दस रुपये होगा। आपको जिस टेस्ट सीरीज में भाग लेना है आप उसमें दस रुपया पेड करेंगे हमको। ठीक है, बाकी जो है जिस दिन भाग लेना है उस दिन दस रुपया दे देना है। आपको यहाँ पर बीस बीस प्रश्न का टेस्ट सीरीज दिया जाएगा, जो आप यहाँ पर देख करके लगा सकते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट देखिएगा यहाँ पर अब अगला वीडियो।